कल मेरी साड़ी पर जूज गी रहा था और मैं दुबारा नाहने गई थी तुम कुकर में चने चड़ा कर मेरे पास आई थी तब रसोडे में कौन था कौन था तुम थी, मैं थी, तुम थी, मैं थी, कौन था अरून, अरून सवाल पूछने या निकल लूँ बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का मीडिया वालों का धन्यवाद, सबसे पहले दो शब तो ये कहूंगी कि बहुत लंबी यात्रा रही, मेहनत वाला सफर रहा तब जाकर दादा साफ आल के अवार्ड मिला है इसके लिए मैं बहुत सौभाखिशाली हूँ और गुरु की कृपा है, इश्वर के आशिरवाद है, दर्शकों के आशिरवाद है, उनका प्यार है आप सभी का भी सहयोग है, तो आप सबको भी बहुत बहुत बधाई क्योंकि ये अवार्ड आपके लिए भी है जब भी आप कुछ करती है, कहीं भी कुछ काम आपका आता है, तो वो ट्रेंडिंग में आ जाता है इसलिए मुश्ट ट्रेंडिंग कुछ कहना चेंगे आप बिल्कुल मैं कहूंगी कि ये इश्वर के आशिरवाद है, उनका चमतकार है, उनकी कृपा है दर्शकों का निस्वार्त प्यार है, बाकी कड़ी मेहनत अपनी जगह पर है इतना जरूर कहूंगी कि खुबसूर्ती ढल जाती है, ताकत ढल जाती है, ओधा और पत समाप्त हो जाता है पर अच्छा इंसान, आखिर अच्छा इंसानी रहता है एक अच्छे इंसान बनेंगे, तो हम अपनी कला में सर्वश्रेश्ट रहेंगे अच्छा लगता है, क्योंकि सीजन टू हमेशा प्रोडूसर और चानल सामने से बनाते हैं यह दर्शो को कोई दिमान थी, तो यह सौभागया है, इस सम्मान के लिए मैं बहुत खुश हूँ और दर्शक मुझे प्यार कर रहे हैं, चाहे मैं किसी भी किरदार में आहूँ तो यह भी बहुत बड़ा सम्मान की एक बात है, विशे है मुझे लगता है कि साथिया सीजन वन को जितना प्यार दर्शकों ने दिया, उतना ही प्यार दर्शक देंगे अभी शुरू हुआ है और शो जमेगा तो दर्शक उतना ही प्यार जरूर बरसाएंगे, ऐसी मुझे पूरी उम्मीद है कल मेरी साड़ी पर जूज गिरा था और मैं दुबारा नाने गई थी तुम कुकर में चने चड़ा कर मेरे पास आई थी, तब रसोडे में कौन था कौन था, तुम थी, मैं थी, तुम थी, मैं थी, कौन था आरुन, बोथ बोथ धन्यवाद, खज़िस्सरां थिंप 59 अरुन, अरुन, तुम चली, मैं हिसी स्थैं भाल हहाँ, वोरड गलद कलना, कासे कौन थे प्रकोस्धा, कलीए कि था रelf τर्र रदी ख़्ते रुए थी, कलीए मैं आपके डिर रखने मावी ती घर परने यहाँ अचिए जिसको सब्सक्राइब नहीं है म सलोगर से बस्तान दिए इस सब्सक्राइब इंसे के आगेधिर रेक्ट शीद्रबे ना है वार फिजल पर टो और साथन हो फिर फिर ईवारता है ज्याए किया घरिता है अजए कम थाथन की अनुग अर्फ सब्सक्राइब नार दो आप द्याय करता है यह सब प्रकार करें पूभ सेयो जयाँ है थोड़ा दिस्तन्स कीच कीचे docil का झाइ страх कशेयर के करें थम56 यह बहुत ही सम्मान की बात है और मैं बहुत आभारी हूँ कि मुझे इस सम्मान के लिए और इस आवर्ड के लिए चुना गया और एक वादा एक स्पॉंसिबिलिटी के साथ जा रही हूँ कि मैं अच्छा काम करती रहोंगी और इसी तरह एंटिटेन करती रहोंगी जो अवार्ड मिला उसके लिए कुछ कहना चाहिए और इस खासकर यह जो 2020 रहा है हम सभी के लिए बहुत चैलेंजिंग था क्योंकि ऐसे वक्त में अपने फैमिली को घर पर छोड़कर और काम पर जाना और फिर आपको डर लगता है कि कहीं आप इंफेक्शन या वाइरस लेकि घर पे ना जाएं तो रोज एक डर होता है लेकिन स्टिल जब आप मेहनत करते हैं और काम करते हैं और आपको अप्रिसियेशन मिलती है और वो भी सबसे बड़ी चीज में आपको बताना चाहूंगी कि अभी जब लोग लोग डाउन में घर में थे सबसे जादा लोगों ने भाबी जी देखा तो वो सोचकर बहुत अच्छा लगता है कि जब लोग परिशानी में थे या एक कश्म कश्में थे कि पता नहीं क्या होगा हम काम पर वापस कैसे लोटेंगे तो हम लोगों के चहरों पर थोड़ी सी मुस्कान ला रहे से थे तो दैस्ट अच्छे नहीं कि लोगों को इसी तरह हसाते रहे और लोग खुश रहें खिल खिलाते रहें जरूर जरूर और प्लीज मतलब मुझे ओफर्स तो आते हैं बट अभी वही है कि बिकुज हम अभी इतना बिजी हैं इस शो के साथ बट फॉर और इस बार में ओडियन्स को और जरूर सप्राइस करना चाहते हूं को आप करना पोशन करेंगे केज़ टॉकी केज़ देखिये जरूर बट या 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 थैंक यू थैंक यू आप सब ध्यान रखिये अपना सब्सक्राइस और का थैंक यूर मत किया ट्रूर इस बैस जान शाल इस बटारीगए ए सबी इमनेौनिटेम एंक पे nem अ कि जह दो इस पर और श्लावेरें फेयर्टेम मैं तो तर देख लो, वह बहुत देख से देख दो तक तक बाइवजलेशन सर्फ टाइंक यू बहुत बहुत ददेबाद कितने हैं, कितने हंड्रेट? सई पकड़े ही तो क्या कहना चाहेंगे कि आजकल जो शोज चल रहे हैं उनमें दो दो तीन-तीन महीने में चीजे बंद हो रही है ऐसे में अगर कोई चीज छटे साल में चल रही हो मार्श तीन को हम छे साल पूरे कर लेंगे और पंदरा सो अफिसट तक पहुंच रहे हो तो यह बहुत जो काम कर रहा है और इसके पीछे जो सबसे बड़ा सबब है वह में समझता हूँ हमारी जो राइटर है उनकी राइटिंग है जिससे आप बहुत पसंद कर रहे हैं और मैं चाहता हूं इसी तरह से आप पसंद करते रहे हैं आपका प्यार मिलता रहेगा तो छै साल नहीं प प्यार भरी सीख देने की कोशिश थी बाद में मुझे बहुत डाट पड़ी क्योंकि हमारा हिंदूस्तान देश ऐसा ही है अगर आप थोड़ी सी कुछ नसीहत देने लग जाओ तो वो उल्टा आपको ट्रोल करना शुरू करतेंगे मैंने सिर quick यह का था कि इतना चिला रहे हैं 일ने को डिष्टैंसिंग का ख्याल रखो यह रखो वो रखो लेगिन आप कतशी ध्यान नहीं दे रहे हैं तो क्रिपा करके उसका ध्यान दे हालग हम भी नहीं दे रहे हैं लेकिन क्या करो अब ये भी बात हो सकती है शायद अभी नहीं ऐसा कुछ नहीं है अच्छ नहीं होगा कुछ झालगा इमारे गुर्डे लालना हो रहे है तुम कहां कहां जाओगा मैं आद बेंट कहुआ आजया है इसका एक सबसे बड़ा कारण कि हमारा महीनालगबग चला जाता है हमारे पास चाहा कर भी हम नहीं कर पाएंगे क्योंकि टाइम नहीं है, सिंपल सी बात है अंदर की बात बोलो ना दोने तक का टेम ना है, सुबह से आठ से रात के आठ हो जावें काफी बीजी रहे थे काफी बीजी, काफी अपने अपने इंडिवीजियल विचारधारा है, लेकिन कमिट्मेंट एक चीज होती है, जिसे हर आदमी का अपना अपना सत्य है जैसे मैं और टिलू हमेशा ये चाहेंगे कि हम कमिटेड रहें चीजों की परती क्योंकि हमने उनका कॉंट्रेक्ट साइन किया है जब तक वो पूरा नहीं होता तब तक हम साथ रहेंगे और हमेशा बने रहेंगे यार ये अवार्ड अब मैं क्या बताऊं कि बहुत छोटे थे जब माँ इस दुनिया से गुजर गई नहीं बड़ी भेणों ने हमारा पालन पोसन किया है और बड़े भाई अदिल जदी ने हमें इस लायक बनाया है हात में कलम दिया है तो मैं समझते हूं यह अपनी भेणों को मैं डेडिकेट करना चाता हूं क्योंकि माबाप का तो हमारी हर सांस पर हुकूमत है उनका तो हम शुक्रिया आदा करी नहीं सकते लेकिन अगर बहने और भाई इस काबिल निकल जाते हैं जो छोटे से बच्चे को पढ़ाते हैं लिखाते हैं मुंबई तक पहुंचाते हैं और एसे लोग मिल जाते हैं बड़ी बात है सार्स त्राफी